हालो बच्चों तो बच्चों आज हम आपके लिए ले के आएं फर्स्ट ट्विन्टी ऐलिमेंट्स क्योंकि जब हम प्रियोडिक टेविल याद कर दें तो हमें सबसे पहले ट्विन्टी फर्स्ट ऐलिमेंट्स याद करना बहुत ज़रूरी होता है 9th standard में तो हमें कम से कम अगर periodic table याद नहीं है तो कम से कम first 20 elements हमें याद होना चाहिए जिससे कि हम first 20 elements के atomic number उनके masses जान चकें तो बच्चों बहुत ही आसान तरीका हमारे पास यह है first 20 elements को याद करने का कि पहले हम 10 elements याद करेंगे और हमारे first 10 elements हमारे इस तरह से हमें याद करना है HH, LI, BBC, NO, Fluny तो यह sentence हमें इस तरह से याद कर लेना है HH, LI, BBC, NO, Fluny तो यह हमारे 10 elements हो जाते हैं देखिए first हमारा जो H है वो हमको बताएगा hydrogen और second H यहाँ पर वो हमें बताएगा helium Li से हमारा हो जाएगा lithium और B से first B जो हमारे यहाँ पर आ रहा है उससे हो जाएगा beryllium और second B से हमारा हो जाएगा boron फिस C से हमारे पास हो जाएगा carbon N से हमारे पास हो जाएगा nitrogen O से हमारे पास हो जाएगा oxygen और flu से हम fluorine लेखेंगे और N E से हम लेखेंगे neon तो यह हमारे first 10 elements हो जाएगे HHLI या आप कैसे रखना है HHLIBBCNO fluorine अब देखें हमसे कोई carbon का atomic number पूस्ता है तो HHLIBBCNO हम अपनी उंगलियों पे count कर सकते है HHLIBBC C हमारे आ रहा है 6 नंबर पे तो यहाँ से हम खट से बता सकते हैं atomic number 6 होगा ठीक है इसी तरीके से आप यहाँ से इंगलियों पे इसको याद कर लीजिए ठीक है HHLIBBCNO fluorine तो यह 10 हो गया नी तो इसका atomic number neon का 10 तो इस तरीके से हम atomic number याद कर सकते हैं first 10 के और हमें याद क्या रखना है यह HHLIBBCNO fluorine तो यह हमारे हो गए first 10 elements अब इसके बाद हम 5 elements और याद करेंगे जिससे की हमारे 15 elements हो जाएं तो 11 से लेके 15 तर हमें याद कैसे करना है sodium और यह आपके 5 elements हो जाएंगे sodium और यह आपे ने से कुछ नहीं लेना है मांगे से हो जाएगा हमारे पास magnesium और आलू से हो जाएगा हमारे पास aluminium तो sodium ने मांगे आलू यह तीन element हमारे पास आगए अब यहाँ से कोई हमसे atomic number पूछता है तो यह 11 से 15 हमारे होंगे इसको हम और लिख लेते हैं सिली ने फोटो तो सिली से हो जाएगा silicon और फोटो से हो जाएगा phosphorus तो यह हमारे पांच element हो गए सिलीन मांगे आलू तो sodium magnesium aluminum और सिलीन मांगे आलू sodium magnesium aluminum और सिलीन मांगे फोटो सिलीन मांगे ने लगाना यहाँ पे सिलीन फोटो सोडीन मांगे आलू सिलीन फोटो तो सिलीस हो जाएगा silicon और फोटोस हो जाएगा phosphorus तो यह हमारे 5 elements हो जाएंगे, तो इन 5 से अगर हमें यहां से कोई पूछ लेता है, जैसे हमसे कोई पूछ लेता है, अलमूनियम का atomic number बताओ, तो अब उंगली पर काउंट करेंगे, 6 ने मांगे आलू, तो यह 3 नमबर बहा रहा है, तो यह हमारा 13, तो हमारा 13 इसका atomic number हो जाएंगे 13, इस तरीके इस फॉस्फोरस खोटो, तो यह 15 लास्ट मांगा रहा है, तो यह 15, इसका atomic number हो जाएंगा फॉस्फोरस का 15, तो अब यह 15 elements हमारे हो गए तईयार, अब next five elements जो हैं हमारे और हैं तो यहाँ पर यह एक ही sentence अब याद रखना है next five के लिए 15 चो 20 तक के लिए sulfur chlorine आपका sulfur chlorine आपका थीक है सोडी नमाएग गा आलो सिली ने फोटो और sulfur chlorine आपका है तो sulfur से आजाएगा हमारे पास आरगन और P से आजाएगा हमारे पास potassium कि और कि यह हमारा हुआ कैल्सियुम का तो यह हमारे फस्ट यहां पर आपा रहा है तो यह हमारे फस्ट ट्विंटी एलिमेंट्स हो गए बहुत आसानी के साथ हम फॉरान बता सकते हैं कि इसका अटॉमिक नंबर फस्ट से लेके 20 तर हमचे कोई पूछले सुलफर कर बता यह तो 15 पर यहां फोस्ट पर खतम हो रहा था तो सल्फर हो गया 16 और 16 के बास क्लोरीन पूछले यह 17 हो गया अब आरगन पूछले वही तो आरगन के लिए 17 18 हो गया पोडेशियम के लिए जो हमारे 19 हो कैल्च हमारे 20 हो गया तो बहुत आसानी से हम यह फस्ट 20 एलिमेंट्स य याद कर पाएंगे एक बार मैं फिर से रिवाइस करा देता हूं एच एच एलाई डीवी सियनो फ्लूनी सोडी नमागे आलू सिलीन फोटो सर्फर क्लोरीन आपका तो बहुत आसानी के साथ यह हमारे 21st एलिमेंट्स हो जाते हैं तो बच्चों यह फस्ट 20 एलिमेंट्स या करने का एक अच्छा तरीका आपको आसान तरीका मिल गया है कि यह वीडियो आपको कैसे लगा मुझे कमेंट्स करके जरूर बताएए थैंक्यू वेरी मच्च